Six gunshot wounds, deep wounds in the back, multiple concussions to the head. Because your adrenaline was so high, you couldn't feel it.
शायद ही कोई हिंदी फिल्म रही होगी जिसमें किसी पेशेंट के मेडिकल स्टेटस को इतना डिटेलिंग के साथ बताया गया और जो सुनने में इंटरेस्टिंग भी लगा।
Your lower abdomen, which has impacted your bladder.
Your urinary function has failed, इसलिए कैथेटर लगाना पड़ा।
कैथेटर मतलब सिलिकॉन पाइप।
Animal film का ये सीन इस हिसाब से कमाल का है। डॉक्टर्स की टीम पेशेंट और उसकी फैमिली को जिस हिसाब से समझा रही है वो इंडियन फिल्म के हिसाब से अलग ट्रीटमेंट है, अच्छा ट्रीटमेंट है।
There is always a possibility कि आपकी बॉडी नए हार्ट को रिजेक्ट कर सकती है। Unfortunately the success rate is only 1%.
एक परसेंट का दावा फैक्ट के हिसाब से पूरी तरह गलत है। सिर्फ इंडिया की बात करें तो heart one year survival rate 80 to 90 percent तक है, मतलब mortality rate 10 percent, overall survival rate 15 to 20 years तक भी हो सकता है। जैसे जैसे ये सीन आगे बढ़ता है नॉनसेंस होता चला जाता है।
Okay. How often were you intimate with your wife?
मेरा नंबर सुनेगी तो तू डर जाएगी।
पर जिस सीन की वजह से ये सीन आता है वो एक सुपरफिशियल एक्शन सीन है जो रियल लाइफ में पॉसिबल ही नहीं है। उसमें Ranvijay का बुरी तरह से घायल होना, मौत के करीब पहुंच जाना, एक फर्जी अधूरी नॉनसेंस शहादत पापा के लिए।
तेरे पापा को कोई बार बार मारने की कोशिश करे तो तू क्या करेगी?
चलो फिल्म है तो इस एक्शन सीक्वेंस को एंटरटेनमेंट की कसौटी पर पासिंग मार्क्स दे देते हैं, पर इस सीन की क्वांटिटी क्या है? Heart Transplant करवाना क्यों इतना ज़रूरी था और ज़रूरी था तो उसे सीरियसली क्यों नहीं लिया गया? कोई डॉक्टर का फॉलोअप नहीं। Heart Transplant का medication क्या है? Heart Transplant के बाद के आफ्टर केयर की बात करें तो बंदे को तीन वीक तक आईसीयू में रहना पड़ता है, फिर तीन महीने तक क्लोज मॉनिटरिंग, वेट गेन पर नज़र रखी जाती है, कहीं आपको ज़्यादा थकावट तो नहीं हो रही है, बुखार तो बार बार नहीं आ रहा, कहीं एबनॉर्मल यूरिनेशन तो नहीं हो रहा है, एटसेट्रा एटसेट्रा। फिर medication आता है कि कहीं आपकी बॉडी नए हार्ट को रिजेक्ट ना कर दे, तो पूरी ज़िंदगी इम्यूनो सप्रेसेंट खाने पड़ते हैं। फिर anti bacterial, antiviral, antifungal medication etcetera etcetera. Long story short, कहने का मतलब Heart Transplant बहुत बड़ी बला है जिससे आपको ज़िंदगी भर जूझना है। पर हमारा Ranvijay Heart Transplant के बाद एकदम नॉर्मल घूम रहा है, मानो piles का प्रॉब्लम था जो कुछ दिनों की दवा से ठीक हो गया। फिल्म में जब Heart Transplant करवा ही दिया Ranvijay का, तो उसे पूरी फिल्म में क्यों नहीं जिंदा रखा गया?
Walt, I have your scan results.
जैसे कि Breaking Bad में जब Walter को कैंसर होता है तो उसका medication, उसकी बीमारी कहानी में बदस्तूर एक आम लाइफ के जैसे चलती है और लास्ट में Walter मरता भी उसी बीमारी के चलते है। जब वो पुलिस से छुपने के लिए भाग जाता है एक दूर दराज की जगह पर, तो वो वहाँ अपना कीमो भी करवाता है। पर हमारा Ranvijay हट्टा कट्टा एक्शन सीक्वेंसेस कर रहा है जो अभी कुछ दिनों पहले या कुछ महीनों पहले Heart Transplant करवा चुका है, जिसकी तीन महीने की क्लोज मॉनिटरिंग भी पता नहीं पूरी हुई है कि नहीं। ये जो डॉक्टर की टीम थी वो इस सीन के बाद क्या सोच रही होगी हॉस्पिटल में बैठे, कह रहे वो Ranvijay जिसका Heart Transplant ट्रीटमेंट हुआ था उसकी क्लोज मॉनिटरिंग कैसे जा रही है, एनी अपडेट्स? नहीं सर, वो तो आता ही नहीं है आफ्टर केयर के लिए।